Friends, last but not the least, पांचवा ट्रेंड यानी सरकार की बदलती भूमिका और उसका फ्यूचर ऑफ बिजनेस पर प्रभाव भी बहुत व्यापक है। मेरी एम्फेसिस हमेशा मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस पर रही है। मैं समझता हूं कि competitive, innovative और dynamic business sector के लिए एक प्रोएक्टिव ट्रांसपेरेंट गवर्नमेंट अच्छे फैसिलिटेटर का रोल अदा कर सकती है। स्पष्ट नियम और फेयर सिस्टम प्राइवेट सेक्टर की ग्रोथ के लिए आवश्यक है। इसी सोच और इसी अप्रोच के साथ भारत में पिछले 5 सालों में हमने कई मेजर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किए हैं। एफडीआई पॉलिसी को सुगम और लिबरलाइज करने के कारण आज भारत फॉरेन इन्वेस्टमेंट का एक बड़ा डेस्टिनेशन बन गया है। बीते 5 साल में भारत में 286 बिलियन डॉलर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हुआ है। ये बीते 20 साल में भारत के टोटल एफडीआई इनफ्लो का लगभग आधा है। इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड या देशव्यापी एक टैक्सेशन सिस्टम, हमने मुश्किल से मुश्किल डिसीजंस लिए हैं और उसे लागू किया है। आज भारत का टैक्स स्ट्रक्चर और आईपीआर रेजिम विश्व के सबसे अच्छे बिजनेस रेजिम के साथ कंपेरेबल है। ऐसे ही सुधार के कारण हर ग्लोबल रैंकिंग में भारत निरंतर बेहतर प्रदर्शन करता जा रहा है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में 10 रैंक का जंप, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 24 नंबर का सुधार, वर्ल्ड बैंक की ease of doing business index में 2014 में हम 142 पर थे, उससे ऊपर उठकर आज 2019 में हम 63 के नंबर पर पहुंच चुके हैं। लगातार तीसरे साल हम दुनिया के टॉप 10 रिफॉर्मर्स में आज हमने अपना स्थान बनाया है। हमने 1500 से ज्यादा ऐसे पुराने कानूनों को भी समाप्त कर दिया है जो विकास में अड़चन पैदा कर रहे थे।